Welcome back to our channel Future Study. So friend, आज हम आपसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे जो कि बीए प्रोग्राम सेमेस्टर फोर के लिए इम्पोर्टेंस है। ये पॉलिटिकल साइंस है, आप देख सकते हैं ये REGULAR NCWEB plus SOL सभी कॉलेज स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप ये क्वेश्चन देखिए, आदर्शवाद बनाम यथार्थवाद में अंतर लिखिए। तो या यथार्थवाद क्या होता है, इसका डिस्कशन हमने पहले वाली वीडियो में पूरा प्रॉपर कर रखा है। इसके ऊपर थ्री क्वेश्चन एक्सप्लेन किए हैं, तो आपने वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा। चलिए हम इन दोनों में क्या अंतर है देखते हैं, आदर्शवाद बनाम यथार्थवाद में अंतर। यह एक विवाद स्पष्ट प्रश्न है, मतलब एक विवाद स्पष्ट प्रश्न होता है जो कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अध्ययन के लिए आदर्शवाद का दृष्टिकोण उपयुक्त है अथवा यथार्थवाद का आदर्शवाद या यथार्थ यथार्थवाद में परस्पर विरोध का सबसे बड़ा केंद्र केंद्र बिंदु शक्ति की समस्या है। मतलब आप इन दोनों में ये कह सकते हो कि हमारा जो आदर्शवाद है या हम कह सकते हैं यथार्थवाद, इनमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो होती है इनके केंद्र बिंदु शक्तियों से लेके होती है। और हम ये भी कह सकते हैं कि इनके साधन तथा उद्देश्य जैसे प्रश्न के प्रति उदासीन होते हैं। इसके विपरीत आदर्शवादी दृष्टिकोण शक्ति राजनीति को इतिहास का सिर्फ असामान्य अस्थायी दौर समझता है। जो आदर्शवादी होता है वो जो हमारे समाज होती है और या राजनीति ले सकते हैं, उसके इतिहास का सिर्फ वो क्या समझता है कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है, असामान्य अस्थायी दौर समझता है। वह ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की कामना करता है जो शक्ति, राजनीति, अनैतिक हिंसा से मुक्त हो। तो इससे ये धारणा की विकसित हुई है कि यथार्थवाद के आधार पर बनी नीतियाँ राष्ट्रवादी और शांति विरोधी होती है। आदर्शवाद के आधार पर बनी नीतियाँ अंतर्राष्ट्रीय शांति की अपेक्षा पक्ष पोषक हो सकती है। तो मतलब इन दोनों का जो भी चलता है अपोजिट चलता है। हम एक तरफ देखते हैं कि आदर्शवाद की शक्तियाँ जो कि अनैतिक हिंसा से मुक्त है, और दूसरी तरफ हम यह देख सकते हैं यथार्थवाद जो कि अपनी शक्तियाँ कायम रखती है कि हम सामने वाले से किस तरीके से लड़े सकते हैं। आदर्शवाद यथार्थवाद के अतिरिक्त दृष्टिकोण का परित्याग करते हुए दोनों के बीच का मार्ग साम्यवादी दृष्टिकोण होता है। तो हम ये कह सकते हैं जो आदर्शवाद होता है या यथार्थवाद के प्रति दोनों का परित्याग करते हुए दोनों के बीच मार्ग उनका कोऑर्डिनेशन दृष्टिकोण बनाना चाहिए। ये यथार्थवादियों के निराशावाद और आदर्शवादियों के आशावाद के बीच समन्वय का प्रश्न है। मतलब जो यथार्थवादी होते हैं उनके लिए तो ये चिंताजनक यानी निराशावाद हो सकती है, पर आदर्शवादियों के लिए आशावाद मतलब उम्मीद की किरण कह सकते हैं यह है। तो इन दोनों की जो बीच की कोऑर्डिनेशन बैठती है, ये दोनों में किसी भी दृष्टिकोण को पूर्णतः संतोषजनक नहीं मानता। मतलब ये दोनों पूर्ण तरफ से खुश संतुष्ट नहीं हो सकता।
साम्यवाद या अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से देखा जा सकता है। तो हम ये कह सकते हैं जो साम्यवाद अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से देखते हैं। इसके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के विद्यार्थियों को कोई पूर्वग्रह या पूर्व मान्यता ना रखते हुए विश्व की राजनीतिक गतिविधियों का तटस्थ भाव से पर्यवेक्षण कर तथ्यों के संग्रह तथा विश्लेषण पर मार्ग बढ़ाना चाहिए। तो हम ये कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय जो भी संबंध है, जो स्टूडेंट्स हैं, उनको पूर्ण विचार करने चाहिए, उनकी मान्यता को रखते हुए विश्वास और राजनीतिक गतिविधियों का भाव से पर्यवेक्षण करना चाहिए। तो यथार्थवाद को उन अल्पकालीन राष्ट्रीय नीतियों का सूचक मानते हैं जिसका ध्येय तात्कालीन आवश्यकताओं की पूर्ति करना होता है। तो इसके बारे में हमने आपको कल प्रॉपर डिस्कशन किया है, तो आप उस वाली वीडियो को पिछले वाली देख सकते हैं। मतलब कि आतंकवाद ये जो कह सकता है ये एक इमरजेंसी है, मतलब हमारे पर कोई अटैक करे और हम उसकी सुरक्षा के लिए क्या कर सकते हैं। आदर्श को उन दीर्घकालीन नीतियों का सूचक मानते हैं जिसका ध्येय भविष्य में पूरे किए जाने उद्देश्यों की सिद्धि करना होता है। जॉर्ज कैनन ने भी आर्थिकवाद के साथ आदर्शवादी दृष्टिकोण को सामंजस्य बैठाया है। उनका मत है कि हम केवल अपने हितों को जाने और समझ सकते हैं, कोई भी देश किसी दूसरे देश की संस्था जरूरतों के बारे में निर्णय नहीं कर सकता। इसलिए उनका सुझाव है कि एक ओर तो हमें अपनी विदेश नीति और अपनी राष्ट्रीय आवश्यकताओं के अनुसार कार्य करना चाहिए, वहीं दूसरी ओर नैतिक और आचार संबंधी सिद्धांतों के अनुसार कार्य करना चाहिए। तो आप ये देख सकते हैं जो ये कि राइटर है इसमें वो क्या बता रहे हैं कि हमें किस तरीके से अपने देश के साथ कैसे निर्णय करना चाहिए, कि उनका मत किस पर है। आचार संबंधी सिद्धांतों के अनुसार कार्य करना चाहिए और अपनी यानी हम कह सकते हैं हमारी सभ्यता के भावना के सहजात सिद्धांतहीन होना चाहिए, मतलब उसके सिद्धांत के साथ भी हो सकते हैं। निराशा का आशा आदर्शवाद पर अत्यधिक बल देने से निराशा का जन्म होता है। अगर हम निराशा ही बैठे रहते हैं तो आदर्शवाद पर इसका निराशा का ही जन्म होता है। यथार्थवाद पर अटल विश्वास रखने से अक्सर यथाशक्ति के पक्ष पोषण शक्ति संघर्ष को बढ़ावा देने वाली प्रवृत्ति जन्म लेती है। इसलिए एक ऐसे दर्शन की आवश्यकता महसूस की गई जो राजनीतिक यथार्थवाद की तटस्थ मूल्य अंतर्दृष्टि का नीति शास्त्र और राजनीतिक आदर्शवाद के आदर्शों के साथ मेल करता है। जॉन्स हॉर्स ने एक ऐसे ही दर्शन का ढांचा किया है। जॉन्स हॉर्स जो कि एक राइटर है, उन्होंने भी एक सेम टू सेम दर्शन का ढांचा मतलब स्ट्रक्चर दिया। देखते हैं कैसे, जिसमें उसे काफ़ी सफलता मिली। ये दर्शन उसने यथार्थवादी उदारवाद कहा है। ये दर्शन हमें आदर्शवाद यथार्थवाद की त्रुटियों से बचाते हैं। यथार्थवादियों के निराशावाद और आदर्शवादियों के आशावाद के बीच एक प्रकार का समन्वय करता है। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद होने वाली वैज्ञानिक तकनीकी प्रौद्योगिकी क्रांति के परिणाम स्वरूप यथार्थवाद आदर्शवाद के निकट आने की संभावना बढ़ने लगी। जब हमारा सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था, उसके बाद इन दोनों के बीच आपसी संभावनाएं बढ़ने, आवंटित शस्त्रों, प्रक्षेपास्त्र और नाना प्रकार के सामरिक शस्त्रों की बढ़ती हुई होड़ से न केवल आदर्शवादी अपितु यथार्थवाद भी चिंतन था। तो हम ये कह सकते हैं जो भी हमारा सामरिक शस्त्रों की बढ़ती हुई होड़ से आदर्शवादी और यथार्थवाद भी चिंतन दोनों में लगे रहे, होने लगे थे। अब यह महसूस किया जाने लगा है कि सुरक्षा के लिए लड़े जाने वाले युद्ध से आत्मघाती विश्व युद्ध का खतरा पैदा हो सकता है। अब विश्व शांति अल्पकालीन उद्देश्य भी है और दीर्घकालीन उद्देश्य भी कोई है। यथार्थवादी शांति की आवश्यकता के सर्वोपरि मूल्य की अपेक्षा नहीं की जा सकती। मतलब जो यथार्थवादी शांति की आवश्यकता से हम सर्वोपरि मूल्य की अपेक्षा नहीं कर सकते। तो फ्रेंड, ये हमारा आज का क्वेश्चन था, आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को हमने आज डिस्कशन किया है बनाम यथार्थवाद में अंतर ना, जो आदर्शवाद और यथार्थवाद में अंतर क्या था। तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको एक बार और पढ़ लीजिए, वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching this video.